हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? मेरा नाम Arjun है और आज आपको दिखाने के लिए मेरे पास boAt के नई tws ईयरफोन्स है। इनका नाम Airdopes 601 ANC है। आज इस वीडियो में हम इन ईयरफोन्स की बात करेंगे, पर उससे पहले अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबा दीजिए, जिससे मैं जब भी नई वीडियो अपलोड करूँ तो आपको पता लग जाए। इस वीडियो में सबसे पहले हम इनकी unboxing करते हैं, उसके बाद मैं आपको इन ईयरफोन्स के सभी फीचर्स बताऊंगा। ईयरफोन्स का बॉक्स कुछ इस तरह का आता है, इसके ऊपर प्लास्टिक लगी हुई है। सबसे पहले इसे हटा देते हैं। तो दोस्तों प्लास्टिक हटा दिया है और ये आ चुका है बॉक्स, जिसके लेफ्ट साइड में Airdopes 601 ANC लिखा है, राइट साइड में boAt का लोगो है, बीच में इन ईयरफोन्स की फोटो है जो मैंने ब्लैक कलर में मंगाए हैं। इनमें Hybrid ANC है 33 डेसिबल्स तक, इनमें चार माइक्स आते हैं ENx Technology के साथ। इसके अलावा इसमें आपको IWP technology मिलती है, जिससे इंस्टेंटली आपके फोन के साथ पेयर हो जाते हैं। इस तरफ ऊबर कूल लिखा है और इधर KL Rahul की फोटो दे रखी है। इधर से बॉक्स ब्लैंक है और इस तरफ बता रखा है कि इनमें हमें गूगल का फास्ट पेयर फीचर भी मिलता है, जिससे एंड्रॉइड यूजर्स इन ईयरफोन्स को अपने फ़ोन से फर्स्ट टाइम इजीली पेयर कर सकते हैं। बॉक्स के इस तरफ इंपोर्टर और मार्केटर की डिटेल दे रखी है, जो कि इमेजिन मार्केटिंग प्राइवेट लिमिटेड है। इसके अलावा यहाँ प्रोडक्ट कोड और इनकी एमआरपी दे रखी है, जो कि 9990 है, पर अभी ये डिस्काउंटेड प्राइस में मुझे 3999 के मिले। वीडियो डिस्क्रिप्शन में मैंने इनकी लिंक दे रखी है, वहाँ जाकर अभी आप इन्हें डिस्काउंटेड प्राइस पर ले सकते हैं। बॉक्स के पीछे की तरफ इनकी फोटो, ऊपर boAt का लोगो और इनके कुछ की फीचर्स हाईलाइट कर रखे हैं, जैसे इनमें स्वाइप जेस्चर कंट्रोल्स है, in ear detection play and pause feature है, एम्बिएंट ट्रांसपेरेंसी मोड है, IPX4 water and sweat resistant है। इसके अलावा इनमें 10 mm के ड्राइवर्स है और इनसे आपको 28 घंटे तक का बैटरी बैकअप मिल सकता है। साथ ही साथ आपको इसमें ASAP charging भी मिलती है। तो दोस्तों ये सब था बॉक्स के ऊपर। अब जल्दी से इसके बॉक्स को खोल लेते हैं और देखते हैं कि इनमें हमें क्या क्या मिलता है। बॉक्स खोलते ही हमें सबसे पहले कुछ पेपर वर्क बाहर निकला हुआ दिख जाता है, जिसके अंदर सबसे पहले वारंटी कार्ड है। इन ईयरफोन्स के साथ आपको एक साल की वारंटी मिलती है, जिससे आप पीछे दिए गए नंबर पर मिस कॉल करके एक्टिवेट कर सकते हैं। इसके अलावा हमें एक रीडमी गाइड मिलती है, जिसमें हमें बता रखा है कि कोई भी इशू आने पर आप FAQ guide पढ़ सकते हैं और फर्स्ट टाइम यूज करने से पहले आपको इन्हें चार्ज करना है। इसके बाद हमें एक FAQ card मिलता है, जिसमें आप कॉमन प्रॉब्लम्स के आंसर देख सकते हैं। इसके बाद बॉक्स में हमें एक पेम्पलेट देखने को मिल जाती है, जिसमें आप boAt के लेटेस्ट प्रोडक्ट्स देख सकते हैं। पेम्पलेट के बाद बॉक्स में हमें एयरडोप्स रखे मिल जाते हैं, पर उससे पहले ऊपर देख लेते हैं कि हमें क्या मिलता है। इसके अंदर सबसे पहले हमें एक ब्लैक कलर की USB A to USB C type cable मिलती है, जिसका यूज करके आप इन्हें चार्ज कर सकते हैं। केबल की क्वालिटी मुझे काफ़ी अच्छी लगी और जो इसकी USB A वाली साइड है वो काफ़ी मोटी और सॉलिड लग रही है। इसके बाद प्लास्टिक रैपर में हमें एक्स्ट्रा ईयर टिप्स का पेयर मिल जाता है, जिसमें लार्ज और स्मॉल ईयर टिप्स है। इनकी बिल्ड क्वालिटी की बात करूं तो ये काफ़ी सॉफ्ट सिलिकन से बने हैं, तो मुझे लगता है कि कान में इनका काफ़ी अच्छा फिट आने वाला है। लास्ट में आ जाते हैं हमारे एयरडोप्स, पर उससे पहले मुझे नीचे एक चीज़ और दिख रही है, जो कि ईयरफोन्स की यूज़र गाइड है, जिसे पढ़कर आप इन्हें ऑपरेट करना सीख सकते हैं। तो दोस्तों ये सब था बॉक्स के अंदर। अब हम एयरडोप्स को इनकी पैकिंग से बाहर निकाल लेते हैं।
इन ईयरफोन्स की डिज़ाइन की बात करूँ तो इसके ऊपर आपको प्लास्टिक बिल्ड मिलता है, जिसके ऊपर मैट फिनिश दिया गया है, जिसके कारण इस पर स्क्रैच और फिंगरप्रिंट्स लगने के चांसेस बहुत कम है। इनको हाथ में लेके मुझे काफ़ी सॉलिड फील आ रहा है। Airdopes के केस पर बीच में boAt का लोगो है और नीचे आपको एलईडी इंडिकेटर्स देखने को मिल जाते हैं। पीछे की तरफ आप देखेंगे तो आपको एक रीसेट बटन मिलेगा। इसके अलावा इस साइड में आपको यूएसबी सी पोर्ट मिलता है, जहाँ से आप इन्हें चार्ज कर सकते हैं। कई बार हम जल्दी में होते हैं और हमारे ईयरफोन्स में बैटरी नहीं होती है, तो इस केस में आप इन्हें सिर्फ पाँच मिनट चार्ज करके एक घंटे तक चला सकते हैं। ये सब पॉसिबल हो पाया इन ईयरफोन्स के ASAP technology के कारण। इसके अलावा आप केस के नीचे की तरफ देखेंगे तो आपको राइट साइड में रेगुलेटरी इन्फो और लेफ्ट साइड में इन ईयरफोन्स का मॉडल नंबर, इनपुट और आउटपुट आपको देखने को मिलेगी। इस केस के हिंज की बात करूं तो ये काफ़ी सॉफ्ट है और इजीली आप इसे ओपन कर सकते हैं और बंद करने पर काफ़ी अच्छा क्लिक साउंड आपको सुनने को मिलता है। हिंज खोलते ही केस के अंदर आपको लेफ्ट और राइट लेबल देखने को मिलेगा और बीच में आपको ईयरफोन्स रखे हुए मिल जाते हैं, जिनको आप ऊपर खींचकर इजीली बाहर निकाल सकते हैं। ईयरफोन्स निकलने के बाद आप केस में देखेंगे तो आपको काफ़ी हाई ग्लॉस फिनिश देखने को मिलेगा, जो दिखने में काफ़ी प्रीमियम लग रहा है। तो ये आ चुके हैं हमारे Airdopes। इनके फर्स्ट इंप्रेशन की बात करूं तो हाथ में लेके मुझे काफ़ी सॉलिड और अच्छी क्वालिटी के लग रहे हैं। इनको फर्स्ट टाइम यूज़ करने से पहले हमें इनके स्टेम के ऊपर से इस प्लास्टिक को रिमूव करना है। प्लास्टिक को रिमूव करने के बाद इनकी चार्जिंग पिन एक्सपोज हो जाएगी और इनको केस में डालते ही चार्ज होना स्टार्ट हो जाएंगे। जैसे ही आप केस की लिड को बंद करेंगे तो केस की फर्स्ट और लास्ट लाइट ऑन हो जाएगी, जो शो करती है कि दोनों तरफ के ईयरफोन्स अभी चार्ज हो रहे हैं। ईयरफोन्स को फर्स्ट टाइम फोन से पेयर करने के लिए आपको केस की लिड को ओपन करना है और ईयरफोन्स ऑन होकर डिस्कवरेबल हो जाएंगे। इसके बाद आपको फोन की ब्लूटूथ सेटिंग्स में जाकर Airdopes 601 anc पर टैप करना है और ये ईयरफोन्स आपके फोन के साथ पेयर हो जाएंगे। इन Airdopes को ऑन ऑफ करने के दो तरीके हैं, या तो आप केस की लिड को ओपन करके इन्हें ऑटोमेटिकली ऑन कर सकते हैं या फिर इनको केस से बाहर निकाल कर मैनुअली ऑन ऑफ भी कर सकते हैं। मैनुअली ऑन ऑफ करने के लिए आपको ईयरफोन्स के मल्टीफंक्शन बटन को 8 सेकंड्स तक प्रेस करके रखना है। इसके बाद ये ऑन हो जाएंगे और इनमें रेड और ब्लू लाइट ब्लिंक होना स्टार्ट हो जाएगी, जो शो करती है कि पेयरिंग मोड में आ चुके हैं। ऐसे ही फिर से 8 सेकंड्स तक प्रेस करके आप इन्हें ऑफ भी कर सकते हैं। ईयरफोन्स को ऑटोमेटिकली ऑफ करने के लिए आपको इन्हें केस में डालकर इसके लिड को बंद कर देना है और ये अपने आप ऑफ हो जाएंगे। अगर आप केस की बैटरी चेक करना चाहते हैं तो नीचे केस पर आपको एलईडी इंडिकेटर्स मिलते हैं, जिसमें से हर एक इंडिकेटर 25% शो करता है। अभी 3 सॉलिड एलईडीज है और लास्ट एलईडी ब्लिंक कर रही है, मतलब केस की बैटरी अभी 75% प्लस है। इन ईयरफोन्स में आपको केस के साथ 28 घंटे तक का बैटरी बैकअप मिल सकता है, जो कंपनी क्लेम करती है। इसके अलावा नॉर्मली आपको ईयरफोन से 5.5 घंटे तक का बैटरी बैकअप मिल सकता है और ANC मोड के साथ आपको सिंगल ईयरफोन से 4.5 घंटे तक का बैटरी बैकअप मिल सकता है। अब बात करते हैं ईयरफोन्स की डिजाइन की, तो ईयरफोन्स पर आपको ब्लैक मैट फिनिश देखने को मिलता है, जो पर्सनली मुझे काफी पसंद आया। ईयरफोन्स के स्टेम पर नीचे हमें boAt का लोगो और ऊपर दो माइक मिलते हैं ENx technology के साथ।
ऊपर की तरफ एयर वेंट और थर्ड माइक मिलता है एक्टिव नॉइस कैंसिलेशन के लिए। तो काफ़ी सारी टेक्नोलॉजी आपको इतने छोटे से ईयरफोन्स में देखने को मिल जाती है। ऊपर की तरफ हमें सॉफ्ट सिलिकॉन ईयर टिप मिलती है जिसे खींच कर हम बाहर निकाल सकते हैं और इसके बाद हम ईयरफोन्स के स्पीकर के ऊपर की मैश को देख सकते हैं। ऐसे ईयर टिप को ऊपर से प्रेस करके हम इसे फिर से लगा सकते हैं। नॉर्मली ईयर टिप इतनी आसानी से लगती नहीं है, पर इन ईयरफोन्स की ईयर टिप काफ़ी आसानी से लग गई। नीचे की तरफ आप देखेंगे तो आपको लेफ्ट और राइट लेबल मिलेगा और यहाँ आ जाती है हमारी चार्जिंग पिन। ईयरफोन्स के स्टेम पर आप यहाँ देखेंगे तो आपको लाइन दिखेगी जहाँ स्वाइप जेस्चर्स है, इन्हें अभी मैं यूज़ करके दिखाऊंगा। इसके अलावा ईयरफोन्स की डिज़ाइन की बात करूँ तो मुझे इनकी डिज़ाइन काफ़ी अच्छी लगी। इनका कान में काफ़ी अच्छा फिट आता है। ईयरफोन्स को कान में परफेक्टली लगाने के लिए आपको इन्हें थोड़ा सा आगे की तरफ घुमा कर लगाना है और इसके बाद आप अपने सॉन्ग्स के मजे ले पाएंगे। ईयरफोन्स में टेन एम एम के ड्राइवर्स है और इनके साउंड की बात करूं तो इनका साउंड मुझे बैलेंस लगा और इनका जो बेस है वो भी काफ़ी अच्छा है। इनके लाइट वेट और इनकी जो सॉफ्ट सिलिकॉन है इसके कारण कान में काफ़ी अच्छा कंफर्ट आता है और काफ़ी लंबे समय तक मैं इन्हें बिना कोई दिक्कत के आराम से यूज़ कर पाया। इसके अलावा ईयरफोन्स के माइक्स में आपको ENx Technology मिलती है जिसके कारण आप अनइंटरप्टेड कॉलिंग कर सकते हैं और नॉइजी इन्वायरमेंट में भी आप क्रिस्टल क्लियर कॉलिंग इन ईयरफोन्स के साथ कर सकते हैं। ईयरफोन्स में आपको Hybrid Active Noise Cancellation भी मिलती है जिससे आप बिना कोई एक्सटर्नल डिस्टर्बेंस के अपनी म्यूजिक को एंजॉय कर सकते हैं। इन ईयरफोन्स का ANC फीचर और इनकी ट्यूनिंग boAt Labs के R and D department ने की है जो बेंगलोर में है और ये टीम डॉल्बी और क्वालकॉम के साथ मिलकर भी काम कर चुकी है। तो इन ईयरफोन्स का ANC आपको इस रेंज में काफ़ी अच्छा मिलने वाला है। इन ईयरफोन्स का ANC 33 dB तक बैकग्राउंड नॉइस को कैंसिल कर सकता है, तो आप इसे मेट्रो, जिम या ऑफिस की नॉइस में आराम से यूज़ कर सकते हैं। ईयरफोन्स में टोटल तीन मोड्स है जिनमें से एक नॉर्मल, एक एक्टिव नॉइस कैंसिलेशन और एक एम्बिएंट मोड है ट्रांसपेरेंसी के लिए, जिससे आप बाहर की आवाज़ को और क्लियरली अपने ईयरफोन्स में सुन सकते हैं। राइट ईयरफोन पर दो सेकंड्स तक लॉन्ग प्रेस करके आप इन तीनों मोड्स में स्विच कर सकते हैं। एक्टिव नॉइस कैंसिलेशन मुझे इस रेंज के ईयरफोन्स के हिसाब से काफ़ी पसंद आई और बाहर की बैकग्राउंड नॉइस को मैं अवॉइड करके सॉन्ग्स की बीट पर फोकस कर पाया। ईयरफोन्स के instant wake and pair technology के कारण ईयरफोन्स ऑटोमेटिकली आपके फ़ोन से कनेक्ट हो जाते हैं जैसे आप केस की लिड को ओपन करते हैं और ऑटोमेटिकली डिस्कनेक्ट हो जाते हैं जैसे आप केस की लिड को क्लोज करते हैं। इसके अलावा इनकी फास्ट पेयरिंग टेक्नोलॉजी के कारण आप इन्हें एंड्रॉयड डिवाइस में बिना कोई दिक्कत के इंस्टेंटली गूगल की फास्ट पेयरिंग विंडो से डायरेक्ट पेयर कर सकते हैं। फास्ट पेयर के कारण इन ईयरफोन्स की सेटिंग्स में आप केस और दोनों ईयरफोन्स की सेपरेट बैटरी चेक कर सकते हैं। इसके अलावा इसमें आपको हाई डेफिनेशन ऑडियो भी मिलता है। इसके अलावा ईयरफोन्स में आपको connectivity के लिए ब्लूटूथ 5.0 मिलता है जिससे आपको अनइंटरप्टेड कनेक्शन अपने डिवाइस के साथ मिल पाता है। ईयरफोन्स में आपको ईयर डिटेक्शन फीचर भी मिलता है जिसके कारण ईयरफोन्स को कान में से निकालते ही सॉन्ग ऑटोमेटिकली पॉज हो जाता है। ये फीचर तभी काम करता है जब आप दोनों ईयरफोन्स को कान में से बाहर निकालते हैं। अब हम इन ईयरफोन्स के जेस्चर कंट्रोल्स की बात करते हैं। अगर आप सॉन्ग प्ले और पॉज करना चाहते हैं तो आप किसी भी ईयरफोन पर डबल टैप करके सॉन्ग को प्ले और पॉज कर सकते हैं। राइट ईयरफोन पर स्वाइप डाउन करके आप सॉन्ग की वॉल्यूम को कम कर सकते हैं और ऐसे ही स्वाइप अप करके आप सॉन्ग की वॉल्यूम को बढ़ा सकते हैं। इन ईयरफोन्स का ये जेस्चर कंट्रोल मुझे काफी रिस्पॉन्सिव और यूजफुल लगा। ऐसे ही हमें लेफ्ट ईयरफोन पर भी स्वाइप जेस्चर्स मिलते हैं। लेफ्ट ईयरफोन पर स्वाइप डाउन करके आप नेक्स्ट सॉन्ग प्ले कर सकते हैं और स्वाइप अप करके आप प्रीवियस सॉन्ग प्ले कर सकते हैं।
राइट ईयरफोन पर दो सेकंड्स तक लॉन्ग प्रेस करेंगे तो ANC और एम्बिएंट मोड में स्विच हो जाएंगे, जो मैंने आपको पहले ही वीडियो में बता दिया था। लेफ्ट ईयरफोन पर दो सेकंड्स तक प्रेस करके रखेंगे तो आप फ़ोन का पर्सनल असिस्टेंट यूज़ कर पाएंगे। इसके अलावा ईयरफोन्स में कोई इशू आए तो आप इन्हें रीसेट कर सकते हैं। ईयरफोन्स को रीसेट करने के लिए आपको एक डेडिकेटेड बटन मिलता है, जिसे केस के लिड को ओपन करके 10 सेकंड्स तक प्रेस करने पर ईयरफोन्स फैक्ट्री सेटिंग्स पर रीसेट हो जाते हैं। तो दोस्तों ये सब था इन ईयरफोन्स में। मुझे ये ईयरफोन्स काफ़ी पसंद आए। अगर आप 4000 के अंदर tws ढूंढ रहे हैं ANC के साथ तो आपको इन ईयरफोन्स को ज़रूर ट्राई करके देखना चाहिए। तो दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही था। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दीजिए, जिससे मैं जब भी नई वीडियो अपलोड करूँ तो आपको पता लग जाए। अगर आपके कोई क्वेश्चंस है तो आप मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो करके पूछ सकते हैं, मैं आप सबके रिप्लाई देने की कोशिश करता हूँ। फिर मिलूंगा आपसे अगली वीडियो में। इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।